हेलो दोस्तों, मैं कुंदन कुमार हमारे YouTube channel KR Exam में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज आप लोग पढ़ने वाले हो क्लास टेंथ का साइंस का जो दूसरा अध्याय है, अम्ल क्षारक एवं लवण का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव प्रश्न आज आप लोग पढ़ने वाले हो। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों पूरा वीडियो को। और इससे पहले यदि आप हमारे चैनल में नए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के चैनल से जुड़ जाइए। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्लास को। तो ये रहा दोस्तों क्वेश्चन। क्वेश्चन दोस्तों जितने भी आपको क्वेश्चन इसमें बताया जाएगा सभी क्वेश्चन जो है दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, परीक्षा में बार बार पूछा गया है और आने वाले परीक्षा में भी आप लोगों का पूछे जाने की बहुत ज़्यादा संभावना है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। देखिए पहला जो क्वेश्चन है दोस्तों वह है खट्टे स्वाद वाले वस्तुओं में कौन सा पदार्थ पाया जाता है। ठीक है दोस्तों, खट्टे स्वाद वाले वस्तुओं में कौन सा पदार्थ पाया जाता है दोस्तों, तो वह अम्ल पाया जाता है। ठीक है दोस्तों, अम्ल। आपको यह भी क्वेश्चन बन सकता है कि अम्ल का स्वाद कैसा होता है, तो खट्टा होता है। जैसे दो नंबर क्वेश्चन है, अम्ल का स्वाद कैसा होता है दोस्तों, अम्ल का स्वाद होता है खट्टा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लिटमस पत्र पर अम्ल का क्या प्रभाव पड़ता है। लिटमस पत्र जो होता है उस पर अम्ल का क्या प्रभाव पड़ता है। ठीक है, बहुत किसी को मालूम होगा दोस्तों, आप लोगों को जिसको जिसको मालूम है आप लोग मेरे साथ साथ बोलते जाइएगा। ठीक है दोस्तों, तो लिटमस पत्र पर अम्ल का क्या प्रभाव पड़ता है, नीला लिटमस पत्र को अम्ल जो है वो लाल कर देता है। ठीक है दोस्तों, जो नीला लिटमस पत्र होता है उसको अम्ल क्या करता है, लाल कर देता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस प्रकार के आयन बनते हैं जब अम्ल को जल में विलय किया जाता है। ठीक है दोस्तों, जब अम्ल को जल में, जैसे कि अम्ल HCl, ठीक है दोस्तों, HCl एक अम्ल है, उसमें जब हम जल मिलाते हैं H2O, जब जल मिलाते हैं तो इसमें किस प्रकार का आयन मिलता है दोस्तों, तो हाइड्रोजन आयन। ठीक है दोस्तों, H plus ion जिसको बोला जाता है, हाइड्रोजन आयन। ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ठीक है दोस्तों, जितने भी क्वेश्चन है सभी आपका परीक्षा के दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या होता है जब नीला लिटमस पत्र पर HCl डालते हैं। ठीक है दोस्तों, HCl क्या है, एक अम्ल है जो कि सबसे प्रबल अम्ल है। ठीक है दोस्तों, आपको याद रखना है, आपको एग्जाम में ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि सबसे प्रबल अम्ल मतलब सबसे शक्तिशाली अम्ल कौन सा होता है, तो आपको उसका उत्तर लिखना है HCl। ठीक है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल इसको बोला जाता है। ठीक है, HCl। और यदि बोला जाएगा सबसे प्रबल क्षार, क्षार क्या है, मतलब सबसे प्रबल जो है सबसे शक्तिशाली क्षारक क्या है, तो आपको क्या बताना है दोस्तों, NaOH। ठीक है दोस्तों, NaOH होता है सबसे प्रबल क्षारक। ठीक है दोस्तों, चलिए देखते हैं ये क्वेश्चन बोल रहा है दोस्तों, क्या होता है जब नीला लिटमस पत्र पर HCl डालते हैं। ठीक है, क्या होता है जब नीला लिटमस पत्र पर HCl डालते हैं, तो HCl एक अम्ल है और आपको मैंने अभी बताया कि अम्ल को जब नीला लिटमस पर डालते हैं तो वह क्या हो जाता है, लाल हो जाता है। ठीक है दोस्तों, वह लाल हो जाता है।
दोस्तों इससे रिलेटेड आपको जो है कल से आपका क्लास जो स्टार्ट होगा वो अम्ल क्षारक एवं लवण, ठीक है दोस्तों, उसको डिटेल में पहले पढ़ाया जाएगा, फिर उसका क्वेश्चन आंसर बताया जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो कल से जो है आप लोगों का क्लास स्टार्ट होगा अम्ल क्षारक एवं लवण से, ठीक है, क्लास टेंथ का साइंस का, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अम्ल का सबसे प्रबल गुण क्या है, ठीक है, अम्ल का सबसे प्रमुख गुण क्या है। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों, अम्ल जो है वो क्षारकों को उदासीन करता है, ठीक है दोस्तों। अम्ल जो है वो क्षार को उदासीन करता है। जैसे कि आप मान सकते हो बहुत सारा ऐसा खेत होता है, आप लोग देखे होंगे कि पहले जो है उसमें खेती किया जाता था, लेकिन अभी खेती नहीं किया जाता है, क्योंकि दोस्तों उसमें अभी जो है यदि खेती किया जाता है तो उसमें कोई भी फसल उगता नहीं है, क्योंकि दोस्तों वो जो भूमि है वह अम्लीय हो जाता है, ठीक है दोस्तों, अम्लीय हो जाता है और उसको दूर करने के लिए क्षारक को मिलाया जाता है, तब जाके उदासीन होता है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर कह रहा है अम्ल का सबसे मुख्य गुण क्या है दोस्तों, तो अम्ल का सबसे मुख्य गुण है क्षारकों को उदासीन करना, ठीक है दोस्तों। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस प्रकार का आयन बनते हैं जब क्षार को जल में मिलाया जाता है। आपको अभी पहला जो दूसरा नंबर क्वेश्चन बताया गया था, दूसरा या तीसरा नंबर क्वेश्चन में कि किस प्रकार के आयन बनते हैं जो अम्ल को, यहाँ पर क्षार इसमें बताया जा रहा है, लेकिन आपको जो पहले बताया गया उसमें बताया गया था अम्ल को जल में विलय किया जाता है। तो अम्ल को जब जल में विलय किया जाता है दोस्तों तो बनता है एच, एच प्लस आयन, ठीक है दोस्तों, क्या बनता है, एच प्लस आयन बनता है। उसके बाद यदि क्षार को, यहाँ पर जो क्वेश्चन बोल रहा है कि क्षार को जब जल में विलय किया जाता है तो क्या बनता है दोस्तों, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ठीक है, मतलब O H, O H ion बनता है, ओ एच माइनस आयन, ठीक है, ओ एच माइनस आयन बनता है जब किसी क्षार को जल में मिलाया जाता है तब, ठीक है दोस्तों। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्षारकीय स्वाद, क्षारकीय पदार्थ का स्वाद कैसा होता है। जो पदार्थ क्षारकीय होता है उसका जो है पदार्थ का स्वाद कैसा दोस्तों, उसका होता है कड़वा स्वाद, ठीक है, कड़वा स्वाद होता है उसका। तो उसका स्वाद क्या होता है दोस्तों, कड़वा। कोई भी क्षारक अम्ल का यदि स्वाद पूछेगा, अम्ल का यदि स्वाद पूछता है दोस्तों अम्ल का, तो आपको मैंने बताया कि खट्टा होता है, ठीक है दोस्तों, अम्ल का स्वाद खट्टा होता है। और यदि क्षार का, क्षारक का पूछेगा तो क्या होता है, कड़वा, ठीक है दोस्तों, अम्ल क्षारक का जो स्वाद होता है वो होता है कड़वा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है अम्ल क्षारक सूचक का नाम बताइए जो लीचेन से निकाला जाता है, ठीक है दोस्तों, अम्ल क्षारक सूचक का नाम बताइए जो लीचेन से निकाला जाता है। तो दोस्तों वह होता है लिटमस विलयन, ठीक है, लिटमस पत्र जो है वो लीचेन, जिसको कि लाइकन भी कहा जाता है, ठीक है दोस्तों, लीचेन, लीचेन से निकाला जाता है, जिसका नाम है लिटमस विलयन, ठीक है दोस्तों। लिटमस पत्र को निकाला जाता है किससे, लीचेन से, ठीक है दोस्तों। जितने भी आपको क्वेश्चन बताया जा रहा है दोस्तों सभी का पीडीएफ आपको कहाँ पर मिलेगा मैं आपको बता दूंगा, पूरा वीडियो को जरूर देखिएगा, ठीक है दोस्तों। जितने भी हमारे यहाँ से क्लास होता है सभी का पीडीएफ आपको प्रोवाइड कर दिया जाता है और कहाँ पर मिलता है आपको मैं बता दूंगा लास्ट में, पूरा वीडियो को जरूर देखिएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है।
कि क्षारकों का सबसे मुख्य गुण क्या होता है, ठीक है दोस्तों, क्षारकों का सबसे मुख्य गुण क्या होता है, तो क्षारक का सबसे मुख्य गुण होता है दोस्तों अम्ल को उदासीन करना, ठीक है दोस्तों, अम्ल को उदासीन करना। और अभी अभी मैंने आपको पहले बताया था कि अम्ल का सबसे प्रमुख गुण क्या होता है, ठीक है, यहाँ पर अम्ल का मैंने बताया था, तो अम्ल का सबसे प्रमुख गुण होता है दोस्तों क्षारकों को उदासीन करना, मतलब जस्ट उल्टा, ठीक है दोस्तों, जस्ट उल्टा। और यदि पूछेगा कि क्षारकों का सबसे प्रमुख गुण क्या है, तो अम्लों को उदासीन करना, ठीक है दोस्तों। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, सोडियम हाइड्रोक्साइड जिसको बोला जाता है NaOH, ठीक है दोस्तों, NaOH जो कि सबसे प्रबल क्षारक है, सबसे शक्तिशाली क्षारक है, ठीक है दोस्तों। जब सोडियम हाइड्रोक्साइड का विलयन पर प्रभाव बताइए, ठीक है, सोडियम हाइड्रोक्साइड पर लिटमस का मतलब यदि कोई ये जो क्षारक है ये क्या है दोस्तों, क्षार है, ठीक है, NaOH ये क्षार है, और क्षार को यदि हम लिटमस पत्र पर डालते हैं तो क्या होता है दोस्तों, वह हो जाता है नील, लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है, ठीक है दोस्तों। सोडियम हाइड्रोक्साइड जो है वो लाल लिटमस पत्र को क्या कर देता है, नीला कर देता है, ठीक है दोस्तों। और यदि यही पूछता कि HCl जो मैंने अभी आपको बताया, HCl मतलब सबसे प्रबल क्या है दोस्तों, अम्ल, ठीक है, ये यदि लिटमस पत्र पर डालेंगे तो ये हो जाता है नीला लिटमस पत्र को लाल कर देता है, ठीक है दोस्तों। चलिए इसके बारे में आपको डिटेल में कल पढ़ाया जाएगा, ठीक है दोस्तों। कल से जो क्लास स्टार्ट होगा वो साइंस का स्टार्ट होगा और साइंस में आपको डिटेल में आपको जो है सबसे पहले पढ़ाया जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों क्षार का लिटमस पत्र पर क्या प्रभाव पड़ता है, वही क्वेश्चन, ठीक है, क्षार का लिटमस पत्र पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो लाल लिटमस पत्र को क्या करता है, नीला कर देता है, ठीक है। और अम्ल का यदि लिटमस पत्र पर पूछेगा, जो कि मैंने आपको पहले बताया, तो अम्ल का लिटमस पत्र पर क्या होता है दोस्तों, ये नीला लिटमस पत्र को क्या कर देता है, लाल कर देता है। और क्षार जस्ट उल्टा, लाल को कर देता है नीला, ठीक है दोस्तों। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। ये सब क्वेश्चन दोस्तों बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों कि अम्ल एवं क्षारक, ठीक है, अम्ल एवं क्षारक के बीच होने वाली अभिक्रिया को क्या कहते हैं। अम्ल एवं क्षारक के बीच में होने वाले अभिक्रिया को क्या कहते हैं दोस्तों, तो उदासीनीकरण अभिक्रिया, उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। अम्ल एवं क्षारक से होने वाले अभिक्रिया को क्या कहते हैं दोस्तों, उदासीनीकरण अभिक्रिया, ठीक है दोस्तों। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है कि प्राकृतिक सूचक का नाम बताइए, एक प्राकृतिक सूचक, ठीक है, चौदह नंबर जो क्वेश्चन है यह है एक प्राकृतिक सूचक का नाम बताइए, ठीक है। तो प्राकृतिक सूचक आप बोल सकते हो लिटमस या फिर हल्दी, ठीक है दोस्तों, लिटमस या फिर हल्दी। आप भी दोस्तों घर में अपना एक लिटमस पत्र बना सकते हो, जैसे कि एक, एक वाइट पेज लीजिए, ठीक है, एक वाइट पेज, एक वाइट पेज पर आप क्या कीजिएगा, हल्दी आपके सभी के घर में लगभग होता ही है, ठीक है। तो हल्दी में यदि आप उसको रंग कर, रंग देते हैं पूरा को, पूरा को यदि रंग कर देते हैं और उस पर यदि दोस्तों आप HCl कोई भी अम्ल, जैसे कि आप नींबू, नींबू का, नींबू क्या होता है दोस्तों, खट्टा होता है, ये आप लोगों को मालूम है। तो यदि नींबू को इसमें डाल दोगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा, ये आपका जो है इसका रंग चेंज हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, आप खुद करके देख सकते हो, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं, लिटमस का स्रोत क्या होता है। लिटमस का जो स्रोत है, मतलब लिटमस जो है वो किससे निकाला जाता है, तो ये होता है लीचेन, ठीक है, लीचेन, लीचेन से निकाला जाता है। ये एक पौधा का नाम है, क्या है, ये एक पौधा का नाम है, ठीक है दोस्तों, लीचेन का पौधा से निकाला जाता है क्या दोस्तों, लिटमस, ठीक है, लिटमस निकाला जाता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि लिटमस का प्राकृतिक रंग क्या होता है, ठीक है, लिटमस का प्राकृतिक, लिटमस का प्राकृतिक रंग क्या होता है दोस्तों, लिटमस का प्राकृतिक रंग जो होता है वह होता है बैंगनी, ठीक है दोस्तों। जब लिटमस जब निकाला जाता है, जब लीचेन से, जब लीचेन से जब लिटमस निकाला जाता है तो उस समय उसका रंग जो होता है दोस्तों वह होता है बैंगनी कलर का रहता है, ठीक है, बैंगनी कलर का, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, तीन सामान्य सूचक का नाम बताइए, तीन सामान्य सूचक का नाम बताइए, मतलब जिससे हम अम्ल, क्षारक या फिर लवण का पता कर सकते हैं, ठीक है। तो पहला जो है लिटमस पत्र है, उसके बाद दूसरा जो है वो मेथिल ऑरेंज है, ये भी एक सूचक है, ठीक है दोस्तों, मेथिल ऑरेंज। ऑरेंज जो होता है दोस्तों वह होता है फिनोल, फिनोल्फथेलिन, ठीक है, फिनोल्फथेलिन ये तीसरा होता है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, साधारण नमक का रासायनिक सूत्र क्या होता है, रासायनिक नाम और सूत्र। जो साधारण नमक का रासायनिक सूत्र होता है दोस्तों, जो नमक हम लोग घर में खाते हैं, जो नमक यूज करते हैं हम लोग, उसका यदि रासायनिक नाम आपको पूछेगा कि उसका रासायनिक नाम क्या है, तो उसका रासायनिक नाम होता है दोस्तों सोडियम हाइड्रो नहीं सोडियम क्लोराइड, ठीक है दोस्तों, सोडियम क्लोराइड उसका जो है रासायनिक नाम होता है। और उसका यदि सूत्र पूछेगा दोस्तों तो सूत्र होता है एन ए सी एल, ठीक है दोस्तों, एन ए सी एल उसका सूत्र होता है। तो सभी क्वेश्चन आप नोट करते जाइएगा दोस्तों, ठीक है, सभी क्वेश्चन को नोट करते चलना है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है विरंजक चूर्ण का नाम, रासायनिक नाम और सूत्र बताइए। विरंजक चूर्ण, ठीक है दोस्तों, विरंजक चूर्ण का रासायनिक नाम और सूत्र बताइए। तो विरंजक चूर्ण का जो रासायनिक नाम होता है दोस्तों वो calcium hydrochloride, calcium hydro oxychloride होता है, ठीक है दोस्तों, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड इसका जो है क्या होता है, रासायनिक नाम होता है। और यदि सूत्र पूछेगा तो C A O C L two होता है, ठीक है, C A O C L two इसका क्या होता है दोस्तों, सूत्र होता है, रासायनिक सूत्र, ठीक है, किसका, विरंजक चूर्ण का। ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, विरंजक चूर्ण का नाम और रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो आप सभी जितने भी क्वेश्चन बताएगा दोस्तों इसको याद कर लीजिएगा, आपको जो है हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूँ आपका नंबर इसमें से आपका जरूर, जितना भी क्वेश्चन बताए इसमें दो से तीन, अब मतलब जितना भी टोटल दस क्वेश्चन पूछता है दोस्तों मैट्रिक का एग्जाम में, दस क्वेश्चन इस तरह ऑब्जेक्टिव टाइप का, मतलब एक नंबर या पूछता है, और एक नंबर या में से आपको जो है इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिलेगा। मैंने पहला अध्याय का भी बताया था कि रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण जो साइंस का पहला अध्याय है रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण, उसका भी मैंने एक वन लाइनर क्वेश्चन बताया है, आप उसको भी जाके देख लीजिएगा क्योंकि उसमें भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया गया। ठीक है दोस्तों, तो चलिए देखते हैं आपको यहाँ इसका पीडीएफ कहाँ से डाउनलोड करना है। ये जो पूरा पीडीएफ है ये आपको कहाँ पर मिलेगा मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आप अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में जाइएगा, जहां पर आप अपने गेम वगैरह कुछ भी डाउनलोड करते हो वहां पर जाना है प्ले स्टोर, और प्ले स्टोर में जाके आपको इसको डाउनलोड करना है। किसको? टेलीग्राम। ठीक है, टेलीग्राम इसको लिख लेना है, ऊपर में लिखना है टेलीग्राम। लिखिएगा, जब आप उसको टेलीग्राम सर्च कीजिएगा तो आपके पास में इस प्रकार का एक ऐप खुल के आएगा। ठीक है दोस्तों, उसको अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लीजिएगा और डाउनलोड करने के बाद में आपको क्या करना दोस्तों, उसमें जो है अपना मोबाइल नंबर दे के उसको ओपन कर लेना, उसका आईडी खोल लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, वहाँ पर ऊपर में सर्च करने का जो स्थान आता है वहाँ पर आपको KR Exam, मेरे चैनल का नाम सर्च करना है KR Exam. जब आप इसको सर्च करोगे दोस्तों तो इस तरह का लोगो आएगा खुल के, मेरे चैनल का लोगो जिस प्रकार का है इस तरह का लोगो आएगा, तो उसको आप क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद में दोस्तों नीचे में आपका लिखा रहेगा JOIN, ज्वाइन लिखा रहेगा। ठीक है दोस्तों, तो आप उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पर जितने भी क्लास हमारे यहाँ से होता है सभी क्लास का आपको पीडीएफ वहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, और यदि इतना आप नहीं कर सकते हो दोस्तों तो हमारे चैनल का व्हाट्सअप ग्रुप भी है। ठीक है दोस्तों, हमारे चैनल का व्हाट्सअप ग्रुप है, तो आप अपना नंबर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, आपको व्हाट्सअप ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा, उसमें भी आपको पीडीएफ मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको पीडीएफ मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं कल नेक्स्ट क्लास के साथ। और यदि अभी तक हम हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब नहीं किए दोस्तों तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, साइड में बेल आइकन की घंटी है उसको भी दबा दीजिए, ताकि आपको जितने भी क्लास यहाँ से कवर किया जाता है सभी क्लास का आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। ठीक है दोस्तों, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नीचे में जो रेड कलर का बटन है उसको दबा ही दीजिएगा, साइड में बेल आइकन की घंटी है उसको भी दबा दीजिए, अपने दोस्तों को वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, लाइक करना मत भूलिएगा दोस्तों। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट बात, लाइक करना लाइक करना मत भूलिएगा। यदि लाइक कीजिएगा तो हमको भी पता चलेगा कि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं दोस्तों कल नेक्स्ट क्लास के साथ, तब तक के लिए बाय।